हेलो बच्चों, क्या हालचाल। एक बार फिर से आप सबका Kirosha ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। सो, जैसे कि जो बिग अपडेट थी आज से 15-20 दिन पहले जब हमने लाइव क्लासेस CHO, NHM, staff nurse और एएनएम के लिए हमने एडवांस में बता दिया था कि इस बार ऐसा हो सकता है और वो हुआ। क्या बता दिया था कि इस बार पांच ऑप्शन आपको देखने को मिल सकते हैं। पहले नर्सिंग की किसी भर्ती में इस प्रकार नहीं हुआ, लेकिन हमने अदर स्टेट के जो प्रिपरेशन और पेपर के असेसमेंट किया था उसमें हमने देखा था और वो पाया था कि पांच ऑप्शन वाला पेपर आपको मिलेगा। तो जी हाँ, नर्सिंग में राजस्थान में भी पहली बार ये स्टार्ट हो चुका है। तो उसके बारे में जो अपडेट है उसके बारे में, एग्जाम की डेट के बारे में और जो भी आपने जो की पॉइंट और निर्देश आपको मिले होंगे, क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है, omr sheet पे कैसे करना है, इस सब के बारे में अपडेट में देखेंगे। सो एक बार फिर से आप सबका स्वागत है Kirosha ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो अपन देखेंगे आगे का। तो जी हाँ, वैकेंसी कौन सी है, परीक्षा का नाम कौन सा है, तो आप सबको पता होगा कि सर परीक्षा का नाम कौन सा है। STAFF NURSE जीएनएम 2023 की जो वैकेंसी थी nhm की वैकेंसी है। क्या ये रेगुलर जॉब है? तो नहीं। क्या ये रेगुलर जॉब है? तो नहीं। इसकी एग्जाम डेट बहुत जल्दी कर दी नई गवर्नमेंट ने, जो पहले की जो बताई गई हुई थी पिछली गवर्नमेंट के द्वारा उसी डेट पे, ना कोई ऊपर ना कोई नीचे, तीन फरवरी, जी हाँ थर्ड फरवरी को एग्जाम है। मतलब कितने दिन बचे बच्चों? पंद्रह, फिफ्टीन टू सिक्सटीन डेज बाकी है। कितने? फिफ्टीन टू सिक्सटीन डेज बाकी हैं आपके। यस, परीक्षा का समय कौन सा होने वाला है? तो टेन ए एम और टेन टू इलेवन थर्टी ए एम, मतलब नाइन्टी मिनट का आपका पेपर होने वाला है। कितना? नाइन्टी मिनट का। और मार्क्स कितने मार्क्स के होने वाले पेपर? तो हंड्रेड मार्क्स का। राइट, क्लियर है? तो सौ क्वेश्चन नब्बे मिनट में आपको करने हैं। और जो आगे निर्देश है उसको ध्यान से देखिएगा कि ये इंपॉर्टेंट है। अभी से omr sheet खरीद लीजिए, उस पे दीजिए, टेस्ट सीरीज का प्रिपरेशन कीजिए। तो omr sheet का क्या महत्वपूर्ण है, आवेदक यह सुनिश्चित कर ले कि वे बोर्ड कार्यालय की उक्त विज्ञप्तियों के अनुसार निर्धारित पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता रखते हैं। तो जी हाँ, अगर आप nhm की वैकेंसी के लिए प्रिपरेशन है, आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, आपकी डिग्री होनी चाहिए, जीएनएम हो तो भी चलेगा, बीएससी नर्सिंग हो तो भी चलेगा। तो ये पॉइंट आपने कंप्लीट कर लिया। यस सर, हमने कंप्लीट कर लिया। नेक्स्ट देखें, परीक्षा के अंतर्गत प्रत्येक प्रश्न के आगे पांच विकल्प या गोले दिए जाएंगे। तो omr sheet में इस बार पांच ऑप्शन होने वाले हैं। जी हाँ, पहले चार मतलब जो routine A B C D जो राइट का करते थे वो कभी-कभी अपन को क्वेश्चन नहीं आता था तो अपन क्या करते थे, उसको खाली छोड़ देते। लेकिन नहीं, आपको जो ई ऑप्शन है, अगर आपको करेक्ट आंसर आता है ए बी सी डी तो आप आंसर करें, लेकिन अगर आपको करेक्ट आंसर नहीं आता है तो ध्यान रखना इसी परिस्थिति में आपको ई को तो चूज करना है, मतलब आप खाली ऑप्शन नहीं छोड़ सकते। ये एक अपडेट है जो हमने एडवांस में बता दिया था आप सबको। अभ्यर्थी को ओएमआर उत्तर पत्रक पर संबंधित प्रश्न क्रमांक के लिए सही उत्तर दे निर्धारित करें। तो ये वाली चीज है, यहाँ पे देखें तो आपके सही उ-, अ, उत्तर निर्दिष्ट करने होते ए बी सी डी अथवा पहले चार में से केवल एक विकल्प किसे, नीले बॉल पॉइंट पेन से। तो कौन सा पेन ले जाना, नीला बॉल पेन पेन जिससे गहरा भरना है, ये सबको पता है। यदि अभ्यर्थी कोई प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहता है तो आपको जो ई जो पांचवा विकल्प है उसको गहरा करना है, तो इसलिए नकल की कोई संभावना नहीं होगी। कोई बोलता है ना ऐसे सुना होगा omr sheet खाली रख देना, वो सबकी गुंजाइश है इस बार नहीं बनने वाली है। जी हाँ, यदि पांच विकल्पों में से कोई भी विकल्प गोला गहरा नहीं किया गया हो तो उस प्रश्न का अंक वन बाय थ्री भाग से कट जाएगा। मतलब ध्यान रखिए, आपकी मेरिट सौ में से पचास मार्क्स भी आप ले आओगे तो आपका सिलेक्शन बन सकता है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग बहुत ही घातक है, एक बाय तीन ए उसमें रहती है। बहुत बढ़िया, नेगेटिव मार्किंग बहुत ज्यादा है इस बार, इसलिए तैयारी करने वालों को मौका मिलेगा, तुक्का नहीं मिलेगा। अब इस बार दस प्रतिशत में से अधिक प्रश्नों में किस, क-, किसी भी विकल्प गोलों को अभ्यर्थियों द्वारा गहरा नहीं किया गया तो उसे परीक्षा के लिए अयोग्य, मतलब आपने ध्यान नहीं रखा, ये वीडियो नहीं देखा है, पढ़ा नहीं है, एडमी आपने समझदारी नहीं दिखाई और पहले जैसे एग्जाम दे रहे हो ऐसे पढ़ के एग्जाम दे दिए और आपने दस क्वेश्चन को कंप्लीट आपके ए बी सी डी और ई पांचों ऑप्शन में से एक भी ऑप्शन नहीं चुना दस क्वेश्चन में, तो आप ऑटोमेटिकली भले नाइंटी मार्क्स ला रहे हो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। समझ में आ गया? इसलिए हर क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। हो सकता है आपको समय नहीं मिला तो मतलब आपको ये चीज ध्यान रखनी है, आपको प्रत्येक प्रश्न में कम से कम एक विकल्प गोला भरा है या नहीं यह सुनिश्चित करने के लिए उम्मीदवार को टेन मिनट अतिरिक्त दिए जाएंगे। तो हो सकता है कुछ बच्चे भूल जाएं कि गोले भरे हुए नहीं है, हमें एक्स्ट्रा टाइम चाहिए सर, हमारा तो नब्बे मिनट में सौ क्वेश्चन है, तो गवर्नमेंट ने आपको टेन मिनट एक्स्ट्रा दिए किसके लिए? <coughs> यह सुनिश्चित चेक करने के लिए मैंने सब गोले भरे हैं कि नहीं है, ऐसा नहीं हो कोई ऑप्शन छूट जाए। उक्त परीक्षा के लिए प्रोविजनल ई प्रश्न पत्र Website W W dot R S M S S B Rajasthan dot G O V dot in से डाउनलोड करने की दिनांक के लिए अलग से यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। बोर्ड द्वारा परीक्षार्थियों को अलग से प्रवेश पत्र प्रेषित नहीं किया जाएगा, तो आपके घर पे प्रवेश पत्र नहीं आने वाला है। इस वेबसाइट को फॉलो करें या Kirosha ACADEMY के WhatsApp group डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन करें या eight five zero two zero six five zero eight zero पे मैसेज करें, हम आपको ग्रुप में ऐड करेंगे और आपको क्विक अपडेटेड करेंगे जैसे ही आया आप तक इंफॉर्मेशन पहुंच गई।
परीक्षाओं के संबंध में विभिन्न सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार पर विश्वास न करें। बोर्ड द्वारा राज्य स्तरीय प्रतिष्ठित समाचार पत्रों एवं बोर्ड की website www.rsmssbrajasthan.gov.in पर प्रकाशित विज्ञप्ति द्वारा दी गई जानकारी को अधिकृत माना जाएगा। तो आप सोशल प्लेटफॉर्म पे अगर कोई मिस इंफॉर्मेशन दे रहा है, आपको गाइड डिसगाइड कर रहा है, तो वो ना फॉलो करें। ये जो वेबसाइट पे जो बताया हुआ है वही चीज फॉलो करें और हमने यही आपके सामने प्रदर्शित करी है। चेतावनी, परीक्षा केंद्रों पर नकल की रोकथाम के लिए बहुत ही प्रभावी उपाय किए गए हैं। यही पांच ऑप्शन इसीलिए किए हैं कि भाई नकल कोई न कर सके, कोई ओएमआर खाली न रखे और पीछे से भरी न जाए। परीक्षा में नकल कराने के नाम पर ठगी कराने वाले गिरोह के किसी झांसे बहकावे में नहीं आवे तथा परीक्षा के संबंध में विभिन्न सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार पर विचार ना करे। कोई बोले भाई एग्जाम नहीं होगा, ऐसा नहीं है, जो वेबसाइट पे लिखा है वही आएगा। परीक्षा संचालन में किसी प्रकार की अनुचित साधनों का उपयोग व अनियमित गतिविधियों धारा टू के अंतर्गत यथा परिभाषित संचालित पाई जाती है तो उनके विरुद्ध राज्य सार्वजनिक परीक्षा भर्ती के अनुचित साधनों की रोकथाम के अध्युपाय अधिनियम 2022, अधिनियम 2023 और 10 लाख से अधिकतम 10 करोड़ रुपए तक दंड तथा 10 वर्ष से लेकर अधिकतम आजीवन कारावास तक की सजा के प्रावधान है, जिसके अंतर्गत कठोर दंडात्मक कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। साथ ही ऐसे अभ्यर्थी को आगे परीक्षा में डिसेबल कर दिया जाएगा, मतलब डेबर कर दिया जाएगा या विवर्जित कर दिया जाएगा, आगे आपको नहीं बैठने मिलेगा। तो जी हाँ, ये पंद्रह दिन nhm की प्रिपरेशन चाहते हो तो Kirosha ACADEMY की ऐप डाउनलोड करें, वहां पे टेस्ट सीरीज है वो ज्वाइन कर सकते हो। आपको रिकॉर्डेड लेवल पे कोर्स चाहिए वो भी ज्वाइन कर सकते हो। ये पंद्रह दिन जुड़ जाए और अपना सक्सेस सुनिश्चित करें। So thank you very much.